आज हम square root निकालना सीखेंगे। फॉर एग्जांपल अगर आपने square root निकालना है टू एट ज़ीरो नाइन का, ठीक है, तो आपने ध्यान से सुनना है जो जो मैं आपको बताता रहूँगा। आपने पीछे से दो दो के पेयर्स बना लेने हैं, पीछे से बनाने हैं, ध्यान रखना, बना लिए, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, मान लो ये ये नंबर होता तो पीछे से ही आप पेयर बना रहे होते तो ऐसे ऐसे, और ये अकेला भी रह जाता तो कोई इशू नहीं था, ठीक है, तो ये भी चल सकता था आपका। अब हमने क्या करना है, इससे छोटा स्क्वायर देख लेना है, इससे छोटा स्क्वायर, स्टेप्स लिख लो साथ साथ। अब ट्वेंटी एट से छोटा स्क्वायर कौन सा होगा, आपको फाइव का तो स्क्वायर आपको पता ही है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, एट में से फाइव गया थ्री। अब अगला पेयर उतार लेना है, इससे छोटा स्क्वायर देखना है या इसके इक्विवेलेंट भी आ जाए, बराबर भी आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, पच्चीस होता फिर भी फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव ही लिखते हैं, ठीक है जी। अब आपने अगला पेयर उतार लिया, सिंगल नंबर नहीं उतारना, पेयर उतारना है, जीरो नाइन उतार लिया। अब आपने इन दोनों को प्लस कर देना है, ठीक है, क्या कर देना है, प्लस फाइव और फाइव कितने हो जाएंगे, टेन हो जाएंगे। अब ये स्टेप ध्यान से सुनने वाला है, ये नंबर हमने पूरा लेना है, मतलब कि वन ज़ीरो यहाँ से सिंगल उठाना है, ठीक है। अब जो नंबर हम यहाँ भरेंगे वही नंबर यहाँ होना चाहिए और ये पूरा कट जाना चाहिए, ठीक है। मान लो ये थ्री ज़ीरो नाइन है ना, तो आप वन ज़ीरो वन वन ज़ा देखो, वन ज़ीरो टू टू ज़ा देखो, देखो ये पूरा नंबर इंक्लूड कर रहे हैं, वन ज़ीरो आगे डैश लगा दिया है मैंने दोनों के, वन ज़ीरो थ्री थ्री ज़ा देख लो, वन ज़ीरो फोर फोर ज़ा देख लो, ठीक है। तो अगर मैं अपना दिमाग लगाऊं तो लास्ट में नाइन चाहिए तो थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, या फिर सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन होता है, है ना, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। तो इन दो केसेस में लास्ट में नाइन आ रहा है, तो मैं इन दोनों को करके देख लूँगा और चेक कर लेंगे आंसर किससे आ रहा है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री जीरो ज़ा जीरो, थ्री वन ज़ा थ्री, तो ये थ्री जीरो नाइन इसी से आ गया है, तो one zero three multiply by three three zero nine होता है, तो मतलब ये फिफ्टी थ्री का स्क्वायर है, ठीक है। आ गया समझ आपको। एक साथ के साथ एक थोड़ा डिफिकल्ट एग्जाम्पल भी देख लेते हैं इसका। अगर आपने देखना हो टू नाइन फाइव सिक्स किसका स्क्वायर है, ठीक है, दो दो के पेयर्स बनाओ पीछे से, बना लिए। अब चलो थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं इसको, two nine five six eight one, हाँ एक मिनट, एक, एक और एग्जांपल ले लेता हूँ, इससे भी डिफिकल्ट बना लेता हूँ, हार्डेस्ट एग्जांपल। आप ले लो eight one six five four, ठीक है जी, ये एग्जांपल ले लो। अब पीछे से दो दो के पेयर्स बनाओ, एक पेयर, दो पेयर और तीसरा पेयर, ठीक है जी। अब आपने फोर से छोटा स्क्वायर देखना है या इसके बराबर देखना है, टू टू ज़ा फोर हो जाएगा। अब अगला पेयर उतर जाएगा, खाली फिफ्टी सिक्स है ना, टू और टू कितने होंगे, फोर हो जाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर भी डैश आएगा, यहाँ पर भी डैश आएगा, ठीक है। ये पूरा नंबर इंक्लूड करना है और यहाँ पर सिंगल नंबर इंक्लूड करना है और इससे छोटा नंबर देखना है। तो फोर्टी वन वन ज़ा देख लो या फोर्टी टू टू ज़ा देख लो, ये तो इससे बड़ा हो जाएगा, तो फोर्टी वन वन ज़ा ही आएगा, तो यहाँ पर फोर्टी वन हो जाता, फोर्टी वन आंसर आ जाएगा। अब हम इसका रिमाइंडर देख लें कितना आएगा, सिक्स में से वन गया फाइव, फाइव में से फोर गया वन, अब ऊपर से उतरेगा एट्टी वन। ठीक है, इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर 56 नंबर ना होता, छोटा नंबर होता, 432 नंबर होता मान लो, ठीक है, यहाँ पर 56 की बजाय, तो हम क्या करते, टू टू ज़ा फोर तो कर लेते, ठीक है, ऊपर से 32 उतर जाता, टू और टू फोर हो जाता। अब देखो फोर्टी वन वन ज़ा फोर्टी वन आ रहा है, तो वही इससे बड़ा आ रहा है, ध्यान से सुनना, वही इससे बड़ा आ रहा है, तो हम क्या करते हैं, फोर्टी जीरो जा जीरो कर देते, तो यहाँ पर रिमाइंडर फिर 32 बच जाता, फिर अगला पेयर हम उतारते, ठीक है। फिर इस स्टेप के बाद क्या करना होता है, 40 में ये जीरो ऐड कर देनी है, यहाँ का पूरा नंबर उठाना है, यहाँ का सिंगल नंबर उठाना है, ये जीरो ऐड करके 40 आ जाएगा, फिर यहाँ पर डैश डाल देनी है, यहाँ पर डैश डाल देनी है, फिर फोर जीरो वन वन ज़ा, फोर जीरो टू टू ज़ा, इससे छोटा नंबर या इसके बराबर नंबर हमने देख लेना है, ठीक है। साथ साथ ये भी एग्जाम्पल करो, ये भी एग्जाम्पल करो, दोनों चलाएंगे। हाँ, तो अब यहाँ पर थे हम, अब इस पूरे 41 में इस 1 को क्या कर देना है, ऐड कर देना है। 41 में 1 ऐड करोगे कितना आ जाएगा, 42 आ जाएगा। यहाँ पर भी डैश, यहाँ पर भी डैश। अब इससे छोटा नंबर या इसके बराबर नंबर देख लो, ठीक है। तो फोर टू थ्री थ्री ज़ा देख लो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन टू सिक्स नाइन है, नहीं अभी थोड़ा और आगे जा सकता है। ये पूरा नंबर लेना है, फोर टू फोर फोर ज़ा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर टू ज़ा एट, नाइन, फोर फोर ज़ा six, one six nine six, इससे बढ़ा गया, ये नंबर नहीं ले सकते, तो थ्री थ्री ज़ा वाला ले लेंगे। तो फोर ट्वेंटी थ्री थ्री ज़ा वन टू सिक्स नाइन। अब ये रिमाइंडर कितना बच गया, इलेवन में से नाइन गया टू, सेवन में सिक्स गया वन, फाइव में से टू गया थ्री, है ना, रिमाइंडर बच गया थ्री वन टू। अब ये पूरा नंबर लेना है, फोर ट्वेंटी थ्री में यहाँ का सिंगल नंबर ऐड कर देना है, फोर ट्वेंटी थ्री में थ्री ऐड करेंगे कितना, फोर ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पर भी डैश आ जाएगा, यहाँ पर भी डैश आ जाएगा, ठीक है जी। अब जो है 312 छोटा है, अब क्या हुआ है, ये नंबर ख़त्म हो चुका है, तो याद करो यहाँ पे ज़ीरो का क्या लगता होता था, यहाँ पर पॉइंट लगता होता था, तो यहाँ पर ज़ीरो लगा लिया, यहाँ पर पॉइंट लगा लिया, लेकिन ये square root है तो इसमें सिंगल ज़ीरो नहीं मिलेगा, डबल ज़ीरो मिलती है। क्या मिलती है, डबल ज़ीरो। तो अब आप इससे छोटा देख लो नंबर, फोर टू सिक्स फोर फोर ज़ा करके देख लो, या फोर टू सिक्स फाइव फाइव ज़ा करके देख लो, इससे छोटा आप निकाल दो, ठीक है। तो हम देखते हैं फोर टू सिक्स फोर फोर ज़ा करके देखें, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, फोर टू ज़ा एट नाइन टेन, फोर फोर ज़ा सिक्स, सत्रह हज़ार छप्पन आ गया, लेकिन ये तो इकतीस हज़ार है, तो मतलब अभी ये इकतीस हज़ार दो सौ है, तो मतलब अभी ये और आगे जाएगा। तो फोर टू सिक्स एट एट ज़ा करके देख लो, ठीक है। ये पूरा नंबर लेना है, यहाँ से सिंगल लेना है, बार बार यही बात मैं बोल रहा हूँ। एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्स कैरी एट ज़ा फोर्टी एट, फोर्टी एट और सिक्स कितने हो गए फिफ्टी फोर, फाइव कैरी एट टू ज़ा सिक्सटीन, सोलह और पाँच इक्कीस, और एट फोर ज़ा thirty two, thirty four, three four one four four आ गया। तो ये इससे बड़ा आ गया, तो मतलब सेवन पे ये फाइनल सेट हो जाएगा।
उससे छोटा लेना है ना, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, फोर, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन और four eighteen, four four sixteen, seventeen, one seven eight six nine, ठीक है, सॉरी सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन और फोर एटीन, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और one twenty nine, two nine eight six nine आ गया, two nine eight six nine, ठीक है। अब इसमें से इसको माइनस करके लिख दो जो भी यहाँ आ रहा है, और ये सेवन सेवन ज़ा था, अब फोर टू सिक्स सेवन में सेवन ऐड कर दो, तो इसमें हम ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा फोर टू सेवन फोर। अब यहाँ पर एक डैश डलेगा और यहाँ पर एक डैश डलेगा। अब जो भी माइनस करके आएगा आगे दो ज़ीरो लगा देना, ठीक है, यहाँ पे कोई ज़ीरो नहीं लगानी, कोई पॉइंट नहीं लगानी, बस यहाँ पे इसके आगे दो ज़ीरो लगा देनी है, फिर उससे छोटा नंबर देख लेना है। तो पॉइंट के बाद दो डिजिट तक सफिशिएंट रहेगा आपके लिए square root सीखना, ठीक है। तो इसकी प्रैक्टिस करो, ये वाला क्वेश्चन भी अब आप खुद करो, ठीक है।